मुंह के छाले से लगभग हर कोई कभी ना कभी परेशान हो ही जाता है। मुंह में छाला होना एक आम बात है। मुंह में छाले लाल और सफ़ेद दोनों रंग के होते हैं। यह होठों, मसूड़ों, जीभ और मुंह के अंदरूनी हिस्सों में होते हैं, परंतु कई बार ऐसा होता है कि यह खाने की नली तक पहुंच जाते हैं और खाना खाते समय बहुत ज़्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ता है। मुंह के छाले बहुत दर्द करते हैं और इसके साथ साथ इसमें जलन भी होती है, जिससे लोगों को सबसे ज़्यादा परेशानी खाना खाने में होती है। नॉर्मल इसे लोग मुंह पकना भी कहते हैं। मुंह पक जाने के बाद लोगों को खाना खाना दूभर हो जाता है। इसके होते ही लोग परेशान हो जाते हैं, जल्द से जल्द इसे ठीक करने का उपाय खोजने लगते हैं। तो आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसे माउथ पेंट के बारे में बताएंगे जिसका एक बार इस्तेमाल करते ही आपको मुंह के छालों से तुरंत आराम मिल जाएगा। काफ़ी बेस्ट ये माउथ पेंट काम करता है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे न्यूफोर्स माउथ पेंट के बारे में। आज हम इसके कंपोजिशन, फ़ायदे, कैसे इस्तेमाल करें और साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानेंगे। Nuforce mouth paint Discovery Mankind pharma company द्वारा बनाई जाती है, जो मैनकाइंड फार्मा का ही एक ग्रुप है। इसके कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें क्लोट्रिमाजोल एक परसेंट पाया जाता है, जो ग्लिसरीन युक्त होता है। नॉर्मल अधिकतर आप माउथ पेंट में देखेंगे क्लोट्रिमाजोल पाया जाता है, लेकिन अगर आप जेनरिक या लोकल इस्तेमाल करते हैं तो जल्दी आराम नहीं देते हैं। इसलिए कभी भी ऐसा होता है कि जब हमको मुंह के छाले होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं, तो सोचते हैं जल्द से जल्द ठीक हो गए तो आप ब्रांड ही लें, न्यूफोर्स ले, आपको तुरंत आराम मिलेगा। इसके पंद्रह एम एल के पेंट की एम आर पी सतासी रुपये पैंसठ पैसे इस समय है। थोड़ा सा कैंडिड जो आता है वो डेढ़ सौ के आस पास आता है, लेकिन ये सतासी रुपये है, उससे लगभग आधा से थोड़ा सा अधिक है, तो ये थोड़ा सस्ता पड़ता है, तो लोग काफ़ी ज़्यादा इसका इस्तेमाल करते हैं। कैंडिड भी काफ़ी बेस्ट काम करता है, लेकिन वो ज़्यादा महंगा पड़ता है, डेढ़ सौ के आसपास पड़ता है, इसीलिए लोगों के लिए सबसे बेस्ट न्यूफोर्स माउथ पेंट होगा। अब इसके कुछ मुख्य फ़ायदे की बात करें तो ये एक एंटी फंगल दवा है, जिसको मुंह में फंगल संक्रमण के उपचार में किया जाता है, जैसे खुजली, त्वचा की दरार, संक्रमण के कारण होने वाली परेशानी, मुंह के अंदर ringworm, athlete foot, fungal nappy rash या फंगल स्वेट जैसे इन्फेक्शन के इलाज में ये काम काफ़ी बेस्ट काम करता है माउथ पेंट। और कभी भी आपको मुंह में छाले हो तो इसका तुरंत इस्तेमाल करें, आपको दस पंद्रह मिनट के अंदर ही मुँह एकदम ठंडा करता है और काफ़ी ज़्यादा आपको आराम मिल जाता है। अब बात करें कैसे इसका इस्तेमाल करना है, तो नॉर्मल आप जहाँ जहाँ आपको मुंह के छाले में जिस साइड हुए उस साइड अपने साफ़ हाथों द्वारा वहाँ लगा सकते हैं। हमेशा ध्यान रखिए साफ़ हाथों द्वारा हाथ हाथों को अपने अच्छी तरह साफ़ कर दे तभी इस्तेमाल करें। नॉर्मल अगर आप ऐसे नॉर्मल इस्तेमाल करने लगे तो इसमें फंगस वंगस होते हैं तो बढ़ने के चांस हो जाते हैं। तो हाथों को हल्का सा गर्म पानी से धो धा तब इसका इस्तेमाल करें। जहाँ जहाँ मुंह में छाले पड़े हैं, जिस साइड पड़े हैं, वहाँ अच्छी तरह उस माउथ पेंट को आप मालिश कर दे, देखें आपको दस पंद्रह मिनट के अंदर काफ़ी ज़्यादा आराम मिल जाएगा। आप बात करें दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट के, तो नॉर्मल ये माउथ पेंट है और नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं, क्योंकि नॉर्मल आप इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। जब आपको मुंह में छाले होंगे तभी आप इसका इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। फिर भी इसके इंग्रेडिएंट्स अगर किसी आदमी को एलर्जी होता है, किसी को एलर्जी होता है, तब साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे ब्लीडिंग, त्वचा का लाल होना, जी मचलना, उल्टी, स्किन पैरेसिस, पेट दर्द, नॉर्मल यही शामिल है साइड इफेक्ट में। ऐसे साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे तो जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे तुरंत आपको ये साइड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे, तो तुरंत इसको बंद करके डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं, क्योंकि नॉर्मल साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। ऐसा नहीं कि आज इस्तेमाल किए तो दस दिन बाद साइड इफेक्ट आपके मुंह में देखने को मिलेंगे, ऐसा भी नहीं। अगर जब इस्तेमाल करेंगे उसके दस पंद्रह मिनट के अंदर आपको ऐसे साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे तो उसी समय बंद कर डॉक्टर से सलाह ले तो ज़्यादा सही रहेगा। नॉर्मल अगर आप कभी भी मुँह में छाले हो या कोई भी मुंह में फंगल इन्फेक्शन टाइप का दिक्कत हो तो इसका इस्तेमाल करें, देखिए आपको दस पंद्रह मिनट के अंदर काफ़ी तेज़ी से आराम मिल जाएगा। काफ़ी ज़्यादा लोग मुंह में छाले होते ही परेशान हो जाते हैं, क्योंकि खाना खाया नहीं जाता और खाना ना खाने के कारण वो और ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो तुरंत इसका इस्तेमाल करें, दस पंद्रह मिनट के अंदर आपको आराम मिल जाएगा और काफ़ी ये बेस्ट काम भी करता है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।